Hello friends, welcome to my YouTube channel study board plus with Prashant. Friend, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं industrial Switches की, जिसमें हम फ्रेंड्स देखेंगे आज जो Industries में हम फ्रेंड्स Switches का यूज़ करते हैं वो इस तरह के Push Buttons होते हैं। जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं, ये आपका स्टॉप Push Button है, ये ग्रीन वाला आपका स्टार्ट Push Button है। वहीं और दूसरी तरफ जो हमारे घर में हम Switches का यूज़ करते हैं वो इस तरह के सिंपल Switches यूज़ करते हैं फ्रेंड, ऑन एंड ऑफ करने के लिए। और मैं आपको बता दूं जो कॉस्ट होती है फ्रेंड, इन Push Button की कॉस्ट ज़्यादा होती है as compare to this simple Switches. तो ऐसा क्यों होता है फ्रेंड, हम Industries में ये वाले Push Button का यूज़ करते हैं और हम घर में हम अपने इस तरह के Switches का यूज़ करते हैं। एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा फ्रेंड, Industries में भी जो अगर ऑफिस की आपकी लाइट है या फैन वगैरह है उसको हमें ऑन, ऑन एंड ऑफ करना है तो भी हम यही वाले यूज़ करेंगे। लेकिन Industries के अगर पैनल डिजाइनिंग की बात करें, जहाँ पे आपको कोई मोटर ऑपरेट करनी है या फिर आपका कोई न्यूमेटिक सिलेंडर है, पावर प्रेस है, हॉइस्ट वगैरह है, मतलब बेसिकली आपका पैनल डिजाइनिंग में हम केवल ये वाले Push Button का यूज़ करते हैं। ऐसा क्यों होता है? इसके फ्रेंड दो रीजंस होते हैं। सबसे पहला रीज़न है ऑटोमेशन और दूसरा रीज़न है प्रोटेक्शन। अभी आपको समझ में नहीं आएगा प्रोटेक्शन और ऑटोमेशन, जब मैं इसको प्रैक्टिकली अपनी स्क्रीन पर ले जाऊंगा, जिसमें हम देखेंगे एक मोटर के Contactor को ऑपरेट करेंगे, हम इसको ऑन एंड ऑफ करेंगे इस वाले स्विच से, और उसके बाद हम उसको ऑपरेट करेंगे इन दोनों Push Button की हेल्प से, तब आपको समझ में आएगा। तो प्रैक्टिकल स्क्रीन पर ले जाने से पहले मैं आपको थोड़ा सा थ्योरेटिकल बताता हूँ, उसके बाद हम इसको प्रैक्टिकल समझेंगे दोनों पॉइंट्स को, automation and protection. Friend, automation तो प्रैक्टिकल हम समझेंगे, लेकिन प्रोटेक्शन कैसे मिल रही है? प्रोटेक्शन के लिए फ्रेंड आपको समझना पड़ेगा। आप कोई कंडीशन मान के चलिए फ्रेंड, जिसमें आप अपनी कंपनी में हैं और आपने इस स्विच का यूज़ किया हुआ है मोटर को ऑन ऑफ करने के लिए। अभी मान के चलिए ऑन कंडीशन पे है और आपकी कोई थ्री फेस मोटर है, कोई मोटर मान लीजिए अपनी, और ये आपने इसको ऑन किया हुआ है इस Push Button की तरफ से। जैसे ही अगर मान लीजिए लाइट चली गई आपकी और सडनली अगर लाइट आ जाती है तो ये मोटर क्या होगी, एकदम बंद होगी और एकदम से स्टार्ट हो जाएगी। इस कंडीशन मान लीजिए अगर वोल्टेज फ्लक्चुएशन हुआ आपका, या फिर वोल्टेज ड्रॉप हुआ, या फिर सिंगल फेसिंग सप्लाई आई, तो आपकी मोटर फूक जाएगी, डैमेज हो जाएगी, उसकी वाइंडिंग शॉर्ट हो जाएंगी, बिकॉज या तो एक, एक फेस आ नहीं रहा होगा या फिर वोल्टेज फ्लक्चुएशन के कारण। या और कंडीशन समझिए फ्रेंड, आपके न्यूमेटिक सिलेंडर्स जो होते हैं, जिसमें सिलेंडर आप समझ रहे हैं ना फ्रेंड, जो न्यूमेटिक या फिर हाइड्रोलिक सिलेंडर्स होते हैं, इसको भी हम अगर इससे ऑन एंड ऑफ करेंगे, मतलब मान के चलिए हमने इससे ऑन किया, इसकी कॉइल पे सप्लाई जाएगी और ये सिलेंडर आगे जाएगा। मान लीजिए आगे के बाद ये पीछे आ गया और फिर से आपने इसको ऑन किया आगे जाने के लिए और आपकी लाइट चली गई है और सडनली लाइट आ गई है। इस कंडीशन में क्या होगा, ये अपने आप आगे भाग जाएगा। अगर कोई आपकी डाई सेटिंग वगैरह होगी तो उसको डैमेज कर देगा। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं हमारे पास इस स्विच से। लेकिन अगर आप इन दोनों का यूज़ करेंगे और इस कंडीशन में अगर आपने मोटर को ऑन कर दिया है, उसके बाद अगर लाइट सडनली चले जाएगी, अगर लाइट दोबारा आ भी जाएगी तो ये दोबारा अपना आप स्टार्ट नहीं होगा जब तक आप खुद जाके इसको प्रेस नहीं करेंगे। तो आपको लगेगा फ्रेंड इसमें ऑटोमेशन कहाँ है। ऑटोमेशन अभी मैं बताऊंगा जब हम प्रैक्टिकल स्क्रीन पे जाएंगे। अभी समझिए, जब भी आप लाइट जाएगी, अगर दोबारा लाइट आएगी तो ये ऑन नहीं होगा।
और Industries में आपको पता ही है फ्रेंड, हर तरह के प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स होते हैं, मीटर्स होते हैं। जैसे अगर मान लीजिए लाइट जाने के बाद दोबारा लाइट आती है तो डायरेक्टली आप ऑन नहीं करेंगे, सबसे पहले आप क्या चेक करेंगे, उसका वोल्टेज सही, सही आ रहा है या नहीं, जो लाइन का वोल्टेज है वो ओके है, सिंगल फेसिंग तो नहीं हो रही है। और अगर ये सारी कंडीशंस सही हैं तभी हम इसे ऑन करते हैं। लेकिन ऑन the other hand इसकी बात करें तो ये क्या है, अगर आप लाइट गई और आपको दोबारा बंद करना पड़ेगा, अगर आपने बंद नहीं किया लाइट आ जाएगी, उस कंडीशन में सारी प्रॉब्लम हो जाएंगी, आपकी मोटर डैमेज हो सकती है, या फिर सडनली आपका हॉइस्ट सिलेंडर चल, चालू हो जाएगा, या फिर आपका कोई पावर प्रेस है तो वो एकदम से चालू हो जाएगी। उस कंडीशन में क्या होगा, हमारे इक्विपमेंट्स डैमेज हो सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, अब इन दोनों पॉइंट को हम समझते हैं अपनी प्रैक्टिकल स्क्रीन पे। उसके लिए मैं थोड़ा सा सेटअप चेंज करूंगा, because हम कौन-, दो Contactor को Operate करेंगे, एक तो इनके तरफ, एक इन दोनों Push button की हेल्प से, एक इसकी हेल्प से। तो आइए हम प्रैक्टिकल स्क्रीन पे पहुंचते हैं। सबसे पहले फ्रेंड हम देखते हैं सिंपल सा सेटअप, जिसमें हमने Contactor लिया हुआ है और Contactor के साथ हमने क्या किया हुआ है, ये Piano Switch कनेक्ट किया हुआ है, जिसमें हमने फेस वायर उठा के Piano Switch को दिया है, Piano Switch से हमने ये प्लग टॉप को दे दिया है। और जैसे कि आप जानते हैं, मैंने बताया हुआ है कई वीडियोस में, जो हम Contactor सप्लाई देते हैं ए वन और ए टू पे, जैसे लिखा भी है 220 वोल्ट सप्लाई हमें देनी है। अब इस प्लग टॉप को मैं लगाता हूँ अपनी सप्लाई पर, और जैसे ही मैं इसको फ्रेंड स्टार्ट करता हूँ, आप देखना ये Contactor स्टिक हो गया। और जैसे ये स्टिक होगा, यहाँ से जो आपके तीनों फेज आ रहे होंगे, यहाँ से फेज निकल रहे होंगे, मोटर के पास जा रहे होंगे और अपनी मोटर स्टार्ट हो जाएगी। इससे हमारी मोटर स्टॉप हो सकती है। आप इसमें देख पा रहे हैं केवल एक ही स्विच से हम दोनों काम कर सकते हैं। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया था, अब मान लीजिए स्टार्ट है और लाइट जाएगी, अब मैं इसकी पूरी पावर सप्लाई ऑफ करता हूँ, ये ऑफ हो जाएगा। देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ से इसको नहीं किया, जैसे अपनी पावर सप्लाई को बंद किया, ये अपना आप से Contactor ऑफ हो गया। लेकिन अगर सडनली लाइट आ गई, उस कंडीशन में क्या होगा, तो देखिए जैसी फ्रेंड सडनली लाइट आ गई तो हमें यहाँ से इसको प्रेस नहीं करना पड़ा, ये अपने आप स्टार्ट हो गया। उससे क्या होगा, जो कंडीशन मैंने आपको पहले बताई थी, जैसे कि अगर सिंगल फेसिंग है या फिर वोल्टेज ड्रॉप है जिससे हमारी मोटर को डैमेज हो सकती है, वैसी प्रॉब्लम आ सकती है। तो इससे हमें कोई प्रोटेक्शन नहीं मिल रही है अपनी मोटर के इक्विपमेंट्स को, क्योंकि हमारा Contactor सडनली ऑन हो जाता है। लेकिन वहीं अगर हम जो Push Buttons मैंने आपको दिखाए थे ये वाले, इसके थ्रू अगर मैं सेटअप तैयार करूंगा और हम देखेंगे Contactor ऑन करके क्या कंडीशन होती है। अब फ्रेंड रेफरेंस के लिए हमने दूसरा सेटअप तैयार कर लिया है, जिसमें एल एन टी का Contactor हमने लिया हुआ है और इसको हमने कंट्रोल किया है दोनों, ये स्टॉप Push button और स्टार्ट Push button की हेल्प से। आप पहले वाले सेटअप से और इसको और कंपेयर करेंगे तो इसमें वायरिंग का तामझाम थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन वो सिंपल सेटअप था, पर उससे हमारे पास ड्रॉबैक आ रहे थे जो मैंने प्रीवियस Piano Switch की हेल्प से आपको जो मैंने समझाया था ये वाला सेटअप। अब देखिए फ्रेंड, मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। जैसे ही मैंने स्टार्ट Push button ऑन किया, Contactor स्टार्ट हो गया और यहाँ से हमारी सप्लाई चले जाएगी मोटर पर, मोटर रन करने लगेगी। और ऑटोमेशन क्या है फ्रेंड, ऑटोमेशन ये है कि आप जैसे देख पा रहे हैं ये मोमेंट्री Push button होते हैं, इसके अंदर स्प्रिंग होती है। मैंने इसको ऑन किया और जैसे हाथ से छोड़ूंगा ही ऊपर आ गया, लेकिन हमारा Contactor लगा हुआ है। इसे हम बोलते हैं होल्डिंग इन Contactor. वो पॉसिबल है इन Push button के कारण। और इसके ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है फ्रेंड, बहुत अच्छी वीडियो है, पूरे सर्किट डायग्राम आपके क्लियर हो जाएंगे उस वीडियो को देख लोगे। मैंने डिस्क्रिप्शन में भी ऐड कर दी है, वहां से आप जरूर चेक करना। अब जैसे ही मैं इसको यहाँ से ऑफ करूंगा, ये ऑफ हो गया। दोबारा स्टार्ट करते हैं और हम लाइट को ऑफ करते हैं, तब देखते हैं कैसा कंडीशन आती है जैसे हमारी पावर सप्लाई जाएगी। जैसे मैंने फ्रेंड पावर सप्लाई को ऑफ किया, ये ऊपर आ गया, मतलब Contactor पे सप्लाई चली गई। अब मैं दोबारा सडनली पावर सप्लाई आ जाती है, ऑन करता हूँ, पावर सप्लाई आ गई है लेकिन ये स्टार्ट नहीं हुआ। लेकिन प्रीवियस वाली कंडीशन में क्या हो रहा था फ्रेंड, Contactor स्टार्ट हो जा रहा था, जिससे हमें प्रोटेक्शन नहीं मिल रही थी। अब लेकिन मैं इसे ऑन करूंगा तब ये ऑन होगा। तो इस तरह से हम इस दोनों Push Button का यूज़ करके अगर हम मोटर को या Contactor को ऑपरेट करते हैं तो हमें ऑटोमेशन और प्रोटेक्शन दोनों चीज़ मिलती हैं। इसीलिए फ्रेंड हम Industries में यूज़ करते हैं ये Push Button का, ना कि हम वो जो स्विच Piano Switch होते हैं सिंपल उनको यूज़ नहीं करते हैं। तो आशा करता हूँ फ्रेंड आपको पूरी वीडियो समझ में आया होगा, कॉन्सेप्ट पूरा समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो भी अच्छी लगी तो LIKE जरूर करना और लास्ट में दोबारा बताना चाहूँगा केवल दोनों पॉइंट पे फोकस करना। अगर आपका कोई भी इंटरव्यू आपसे पूछता है क्या रीजंस होते हैं, एक तो ऑटोमेशन और प्रोटेक्शन, फिर आप दोनों को समझा सकते हो कि हम कैसे इसको ऑटोमेशन कर सकते हैं और कैसे हम इसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर सकते हैं इन दोनों Push Button की हेल्प से। और फ्रेंड अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो LIKE जरूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को SHARE कीजिए। And please don't forget to subscribe my channel. Thank you.